और जम्मू कश्मीर पीपल फोरम का संयोजक हूँ। और जो जम्मू कश्मीर की जो गतिविधियाँ चलती हैं 2009 से हम जम्मू कश्मीर में जन जागरण का कार्यक्रम कर रहे हैं। पूरे देश में जम्मू कश्मीर की क्या असलियत है, जो सबको पता नहीं है और जो एक गलत नैरेटिव के साथ में जम्मू कश्मीर के बारे में और पाकिस्तान का दुष्प्रचार, आईएसआई का दुष्प्रचार और पूरी तरह फंडिंग करते हुए यहाँ के कुछ पत्रकार, कोई ऐसे बंधु, उन्होंने अपने साथ जोड़ करके एक इस प्रकार का नैरेटिव बनाया कि जैसे जम्मू कश्मीर के अंदर बहुत अत्याचार हो रहे हैं। मैं अपना बात अपने रखने से पहले अपने जो मंच पर विराजमान है उनका परिचय कराना चाहूँगा आपसे। जैसे कि मैंने पहले बताया, यहाँ पर अधिकांश लोग पीओजेके के से हैं, पाक ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर, जिसको पहले पीओके बोला जाता था और कहीं सरकारी भाषा में पीओके आज भी बोला जाता है और कहीं जगह पीओके वर्ड का इस्तेमाल होता है, परंतु हमने इसको जो शब्द दिया है पीओजेके शब्द है, वास्तव में वो जो हिस्सा पाकिस्तान ने कब्जाया हुआ है, टू थर्ड हिस्सा, वो कश्मीर नहीं है, लगभग उसकी रहन सहन, उनका खान पान जम्मू के साथ मिलता है, इसलिए वो पूरा हिस्सा जो है वो जम्मू कश्मीर का हिस्सा है। नवीन जी ये मत करो, अगर आपको करना है पीछे चले जाओ, सबसे लास्ट में चले जाओ, सबसे लास्ट में जाओ, क्योंकि प्रेस को दिक्कत आती है इसमें। अगर आपको बनाना तो पीछे चले जाओ। तो हमारे बड़ा सौभाग्य है कि विषय है पीओजेके के हमारे जो विद्वान हैं हमारे और अनेकों अनेक और पदों पर विशोभित रहे हैं, उनमें से हमारे बीच में उपस्थित हैं विद्याभूषण जी। आप ऑनरेबल जस्टिस रहे हैं, दिल्ली हाई कोर्ट के रिटायर हुए वहाँ से, और वो हम उनका मार्गदर्शन और सहयोग हमारे को पीओजेके में मिलता रहता है। उसके बाद भारत भूषण जी, आप दिल्ली हाई कोर्ट से रजिस्ट्रार जनरल रिटायर हुए हैं और आपका भी बहुत सहयोग हमारे को मिलता रहता है। और मीरपुर बलिदान भवन समिति जो हमने यहाँ पर लिखा है नाम, उसके अध्यक्ष हमारे डॉक्टर सुदेश रतन जी वो हैं।
और साथ में हमारे मदन मोहन जी, जो मीरपुर बलिदान भवन समिति के और जनरल सेक्रेटरी हैं, वो हमारे बीच में उपस्थित हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि पाकिस्तान ने जिस प्रकार से और साजिश की हुई थी, और जबकि कश्मीर में और सब कुछ सबसे सस्ता मिलता था, परंतु कहा कि वहाँ पे आज़ादी नहीं है हमारे को, और पूरे इंटरनेशनल मंच के ऊपर हिंदुस्तान को बदनाम करने का जो है काम लगातार चल रहा था। और एक ऐसा नैरेटिव चल रहा था पूरे विश्व के अंदर, भाई कश्मीर के अंदर तो एक अत्याचार हो रहा है, इस प्रकार की बात चल रही थी। और जहाँ की हमारे अपने भी कुछ लोग यहाँ से भी उनके द्वारा जो फंडिंग हो रही थी, वो भी उसी भाव के अंदर बह करके उसी प्रकार के अखबारों में और इस प्रकार के लेख लिख रहे थे। तो हमें ये लगा कि जम्मू कश्मीर पीपल फोरम हमने जो स्थापना की 2009 में, श्याम जी मंच पे आए हो, तो हमने जम्मू कश्मीर पीपल फोरम की स्थापना की। ये जो नैरेटिव, फॉल्स नैरेटिव पूरे विश्व के अंदर चल रहा था, इसको बदलने का हमने प्रयास किया है। और हम लगातार ऐसे अनेकों कार्यक्रम और दिल्ली के अंदर हमने किए हैं। हम में से कई बंधु उसमें शामिल भी हुए इस कार्यक्रम के अंदर, और हमने उस नैरेटिव को चेंज करने की जो है वो कोशिश की है। और हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर जो सैंतालीस, केवल हमने उनको नहीं जोड़ा, कश्मीर के बंधुओं को तो सब जानते ही हैं, यहाँ पे उपस्थित भी है कश्मीर के बंधु हमारे, जिनको कश्मीरी पंडित कहा जाता है, वो भी हमारे साथ में आए हुए इस कार्यक्रम के अंदर, उनका सहयोग भी मिलता रहता है हमारे को। परंतु ऐसा वर्ग जो कश्मीर में हम किसी को कोई जानता नहीं था, कश्मीरी इस नाते से उनको जानते, उनकी पहचान नहीं थी। जो पीओजेके के जो लोग हमारे बड़ी मात्रा में उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर, और वहाँ पे बहुत बड़ा जेनोसाइड हुआ और कबायली फोर्सेस आ गई और उन्होंने आकर वहाँ पे हमला कर दिया। उस जेनोसाइड के अंदर जो है पच्चीस हज़ार लोग जो है वो मारे गए। उसके बाद जो जो लोग बच कर के आए पीओजेके के, उनको पहले तो कश्मीर में रहने नहीं दिया गया। उनको कहा भी आप कश्मीर में रह नहीं सकते, जम्मू कश्मीर में रह नहीं सकते। कुछ लोग वहाँ पे बस गए और कुछ लोग वहाँ से तिरपन सौ परिवार ऐसे थे जो कश्मीर से बाहर और हमारे देश के विभिन्न हिस्सों में, उत्तरांचल में, पिपलिया, अलवर, दिल्ली और अनेकों स्थानों पर जाकर के उन्होंने वहाँ पर अपने, और उनके पास कुछ नहीं था और पाँव में चप्पल भी नहीं थी, जूते भी नहीं थे और फटे हुए कपड़े थे उनके बाद में। ऐसे हमारे लोग जो है आगे हमारे यहाँ पर आकर के बसे।
फिर ऐसे लोग जिनको वहाँ पर वेस्ट पाकिस्तान के रिफ्यूजी, जिनको वहाँ पे वोटिंग राइट ही नहीं था, वो सिर्फ लोकसभा में वोट डाल सकते थे, असेंबली में वोट नहीं डाल सकते थे। बहुत बड़ी मात्रा में ऐसे लोग वहाँ पे थे, वेस्ट पाकिस्तान रिफ्यूजी, उनका विषय हमने उठाया। इसी प्रकार जब आक्रमण हो जाता था और बॉर्डर के ऊपर वहाँ गोलियाँ चलती थी, लोग घर छोड़ के आते थे, उनके बारे में हमने सबको बताया। इस प्रकार से जिस प्रकार की जम्मू कश्मीर के पूरा एज ए होल जो हमने बताने का प्रयास किया और काफ़ी मात्रा में सफल भी हुए। ये सारी की सारी बातें जब थर्टी थ्री सेवेंटी और थर्टी फाइव ए हटा अभी, तो उनको वोटिंग राइट भी मिल गया। जो हमारे पीओजे के बंधु पीओजे के बंधु यहाँ पे आए हुए हैं, बैठे बड़ी मात्रा में उपस्थित हैं, उनके बारे में उनकी भी सुध सरकार ने ली हमारी। पहली बारी उनकी जो है वो सुध ली गई। और क्योंकि जो लोग पाकिस्तान से आए थे, सिंध से आए थे और झंग से आए थे, अनेक स्थानों से आए थे, उनको हमने शरणार्थी माना और उनको यहाँ पर रहने की सब प्रकार की सुविधाएं दी और उनको सहायता की, प्लॉट दिए, ज़मीन दी, वो यहाँ पे आके। और आज हम देखते हैं कि बड़ी मात्रा के अंदर जो है ऐसे लोग जो पाकिस्तान से और अपना घर बार छोड़ के आए थे और बहुत बड़ी संख्या के अंदर आगे हैं। परंतु हमारे ये जो पीओजेके के लोग हैं, इनको सरकार ने कहा कि हम आपको जो है और शरणार्थी जो है नहीं मानेंगे, क्योंकि हमने यूएनओ के अंदर क्लेम किया हुआ है कि ये पीओजेके का हिस्सा जो पाकिस्तान ने अपने कब्जे में लिया हुआ है, दो तिहाई हिस्सा, वो हमको वापस लेना है। अगर हम आपको और रिफ्यूज मान ले रिफ्यूजी मान ले शरणार्थी मान लेते हैं तो हमारा क्लेम जो है वीक हो जाएगा, हम वो वहाँ पर यूएनओ में अपनी बात नहीं कह पाएंगे। इसलिए आपको हम जो है शरणार्थी का दर्जा नहीं देंगे, आपको तो हम वापस ही भेजेंगे, वहीं पर जाके आप रहोगे। तो ये बेचारे उस आस में आज पचहत्तर साल हो गए कि हमें वहाँ सरकार हमें वापस भेजेगी, अभी तक कोई वापसी का उनके बारे में कोई विचार नहीं हुआ। हाँ, आज का दिन हमने जो चुना एक कार्यक्रम करने के लिए, एक संसद का प्रस्ताव है 22 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे का, वो प्रस्ताव यूनानिमस है, बल्कि उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस भी थी इसके अंदर, यूनानिमस के अंदर दोनों सदनों के अंदर प्रस्ताव पास हुआ हुआ है। और पाकिस्तान जो गड़बड़े करता था और नरसिम्हा राव जी की उस समय सरकार थी और पार्लियामेंट के अंदर जो है यूनानिमस रेजोल्यूशन पास हुआ था कि अब हमारा और कश्मीर का विषय कोई बाकी नहीं है, ये हमारे देश का इंटीग्रल पार्ट है, और कोई बाकी विषय रह गया है, वो दो तिहाई हिस्सा जो पाकिस्तान ने कब्जाया हुआ है और जिसके लिए और सारे लोग यहाँ पीओजेके के यहाँ पे बैठे हुए हैं, वो जो हिस्सा है हमारा, वो हमको वापस लेना है। ये हमारा प्रस्ताव है और इसको प्रस्ताव की हमने कॉपी भी बनाई है, अभी आपको वितरित भी हो जाएंगी और सबके पास में पहुँच जाएंगी। तो मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बोलता क्योंकि पत्रकार बंधु आए हुए हैं, काफ़ी समय से उनका हमने ले लिया, हमने उनका, और उनके बाद समय की बहुत कमी रहती है। कुछ पत्रकार चले भी गए, उन्हें बाइक लेकर के उनको जाना था। तो मैं ज़्यादा विषय को बहुत लंबा नहीं करूँगा। कुल मिलाकर के आपके सामने जो वहाँ पे जो हुआ, थोड़ा एक आपको झलक बताना चाहता हूँ। पीओजेके के लोगों का, हमारे कश्मीरी बंधुओं के बारे में तो बहुत कुछ हमारी पिक्चर भी बनी है, कश्मीर फाइल भी बनी, अभी ये भी बनी। अभी जो हमारे जो पीओजेके से बंधु आए हैं, जिनको हमने शरणार्थी का दर्जा भी नहीं दिया और वो डिस्प्लेस्ड पर्सन उनको हम बोलते हैं, उनकी थोड़ी सी आप बीती। हमारे एक बंधु पीओजेके से मीरपुर से एक जगह है वहाँ पर जम्मू कश्मीर के अंदर, मीरपुर के श्याम जी हैं। मैं बोलूँगा बहुत छोटे शब्दों में श्याम जी हमारे सामने वो मीर अपने पीओजेके की मीरपुर की बात रखें। श्याम सुंदर जी।
नमस्कार बंधुओं, आज के कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आप लोग हमारा साथ देने के लिए आए, उसके लिए शुक्रिया। माफ़ करना, मैं थोड़ा भावुक हो जाता हूँ। जो मैंने अपने पूर्वजों से सुना, जो कहानियाँ सुनी, कभी याद आती तो रात को नींद नहीं आती। कोशिश करने के बाद भी मैं भावुक होना छोड़ नहीं पाता। कहानी ये है, भारत जब आज़ाद हुआ तो बंटवारा हो गया और जम्मू कश्मीर जो था वो भारत का अंग था ही। राजा ने भी संधि करी थी हिंदुस्तान के साथ। पर जो पाकिस्तान में जो मुस्लिम थे जम्मू कश्मीर में और अन्य आसपास लोगों से आके उन्होंने कबालियों, कबाली उनको बोलते थे, उन्होंने आके हमारे ऊपर हमला शुरू कर दिया। व्यापारी कौम है, महाजन व्यापारी हैं, उनको लड़ना आता नहीं, लड़े किसी से है नहीं। तो जो आसपास मीरपुर के जो लोग थे गांव से, वो वहाँ से मुस्लिम आते हैं, उनको ऊपर हमला करते हैं और उनको खदेड़ने की कोशिश करते हैं।
ऐसी परिस्थिति थी कि महिलाओं के साथ बलात्कार हुए। महिलाओं ने कुएँ में छलांग लगा के आत्महत्या कर ली। ऐसी परिस्थिति आ गई कि कुएँ भर गए, बंदा डूब ही नहीं सकता। लोगों ने दरिया में छलांग लगा ली, घर वालों ने अपनी लड़कियों को जहर दे दिया कि पराधीन लोग उनके पास जो है उद्यमी लोगों के पास, इन मुस्लिम लोगों के हाथ में नहीं आए और ये हमारी इनकी इज्जत बची रहे। पर वो भी कहाँ तक करते। लगभग बीस हजार की आबादी, दस हजार लोग मार दिए गए, काट दिए गए। जो मर गए, जो कट गए तो थे ही, बाकी दस हजार लोग वहाँ से चल रहे हैं हिंदुस्तान में आने के लिए। पैदल चलते हैं, पहाड़ी इलाका है, पठारी इलाका है, कहीं पानी मिलता है, कहीं नहीं मिलता। बूढ़ी माँ है साथ में, एक बच्चा गोद में है। अब कल्पना कीजिए, सैकड़ों किलोमीटर है, कहाँ तक चलेंगे? बच्चा गोद में है, माँ ने उठाया है, पर उसकी हिम्मत नहीं है चलने की, बच्चे को छोड़ दिया। क्या करें? आप जिएगी तो जिएगी, अगर वो तो वहाँ भी अगर छोड़ देगी तो वहाँ भी मर जाएगी। उन्होंने आ जाना, पकड़ लेना उन्होंने जो वो थे, उसके साथ क्या हाल होगा, ये बात की बात है। माँ बूढ़ी है, कंधे पे उठाया हुआ है, नहीं उठा सकते, छोड़ दिया। और मानवता की बात तो ये देखें कि एक रोटी कहीं से किसी को मिल गई, उसके बच्चे को रोटी दे दी, कंधे पे उठाया है, पीछे वाली जो खड़ी है उसके बेटे को तो वो भी नहीं मिली, वो उससे भी ले लेती है कि एक टुकड़ा मेरी बेबी को, बेटे को भी मिल जाए। ऐसी परिस्थितियों में कई हफ्तों चलने के बाद रास्ते में बीस हजार की आबादी थी, दस हजार लोग यहाँ पहुँचे, दस हजार लोग रास्ते में खत्म हो गए। पचहत्तर परसेंट औरतें वापस नहीं आ पाई, जो बच्चियाँ थी आई। हालत यह है कि मैं अपने घर की बात बताता हूँ कि मेरी माँ की उम्र उस टाइम चौदह साल थी और मेरे पिता की उम्र जो है उनतीस साल थी। मेरे पिता के लिए लड़की नहीं थी जवान और माता के लिए आदमी नहीं था जवान। तो उस उनतीस साल की महिला के साथ, मेरी माँ के साथ और पिता के साथ चौदह साल की लड़की की शादी हो जाती कि चलो, क्यों कि मेरे नाना की तीन बेटियाँ थी साथ में, तो एक बेटी कम हो जाएगी, उसको रोटी तो मिल जाएगी। ऐसी परिस्थिति में और वहाँ जो हालात थे, आप कल्पना नहीं कर सकते क्या क्या हुआ। रास्ते में कितनों को काट दिया, कितनों को, एक क्या नाम उसका, एक चंडीगढ़ में सरदार जी थे, मैं कार्यक्रम में जाता रहता हूँ, तो वो कह रहे थे, मेरे को मिले बाद में, कहते हैं यार ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੜਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਛੁਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਸੱਟ ਦਿੱਤਾ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਘਿਸਟ ਘਿਸਟ ਕੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। अब उनकी वजन था मुश्किल से चालीस किलो। कहते ਉਹਦੇ बाद मेरा खून ही नहीं ਬਣਿਆ, मैं तैयार सी हालत पर लेकिन हाँ। ऐसी परिस्थिति में जो हम लोगों के साथ घटा और क्या क्या देखा, और यहाँ आने के बाद भी क्या है कि खाने की व्यवस्था कैसी होगी। रईसों के इलाका, कहते हैं मीरपुर जो था वो रास्ता था इंग्लैंड जाने का सड़क से। व्यापारी थे, बड़े समृद्ध थे। मेरे मौसा जी ने जब ये हो रहा था तो अपनी पत्नी को एक थैली दी कि पुष्पा ये अपने पास रख ले, जैसे औरतें अपनी थाली ब्लाउज में डाल लेती हैं, उन्होंने वो हीरो की थैली डाल दी। अब वो उनका एक बच्चा था गोद में, तो उसको ये लगता था कंचे हैं, तो वो बार बार हाथ मारे कि बंटे दे माँ, बंटे दे माँ, बंटे दे, वो थैली निकाल ले। माँ ने तंग आकर एक दिन ट्रंक में बंटी डाल दी, और ट्रंक में क्योंकि हीरे थे नीचे वाले ट्रंक में डाल दिए। तीन दिन बाद अटैक हुआ, हीरे में ही आ गए, बच्चे को लेके आ गई। और यहाँ आने के बाद क्या किया उसने, जो वहाँ ज्वेलर की बीवी थी, वहाँ रईस थे, और उसने आके लोगों की मालिश करी, लोगों के घर में बर्तन मांजे। एक व्यापारी को रईसी में पले हुए, क्या क्या घटा, क्या क्या सुना। अभी तक भी जब मैं उनकी बात सुनता हूँ तो मेरे आंसू नहीं रुकते। ऐसी परिस्थितियों में हम लोग आए, पर मेहनती थे, काम करने वाले थे, सरवाइव किया। और आज की डेट में हम लोग बड़ी अच्छी परिस्थिति में हैं, बड़े ठीक से रह रहे हैं। पर आज भी वो बातें जब याद आती हैं तो आंसू नहीं थमते, मन भर जाता है। इससे ज़्यादा बोलने की मेरी हिम्मत नहीं है। धन्यवाद।
श्याम जी ने हमें भावुक कर दिया और ऐसा विषय उन्होंने छेड़ दिया। मैंने उनको कहा तो उन्होंने ज़्यादा ही भावुक हो गए। मैं अभी निवेदन करूँगा, अभी क्या हुआ है कि सिल्वर लाइनिंग जैसे कहा, जैसे श्याम जी ने कहा, अनेकों प्रकार की बातें हुई कि हमारी सुध जो है जब मोदी जी की सरकार आई, उन्होंने ली। जो पीओजेके के जैसे मैंने कहा कि हमें और शरणार्थी का दर्जा भी नहीं दिया गया। उसके बाद में एक पैकेज डिक्लेयर किया गया और उसके और कोर्ट और उसमें पैकेज के अंदर जो जम्मू कश्मीर पीओजेके से लोग आए थे, उनको साढ़े पाँच पाँच लाख रुपए दिया गया।
पहले पच्चीस लाख बोला था।
हाँ।
पहले पच्चीस।
तो वो पैकेज जो है वो जम्मू में जो हमारे बंधु हमारे साथ वापस आए थे उनको मिल गया, परंतु देश के बाकी हिस्सों में जो लोग आए थे उनको मिला नहीं। तो इस बारे में ये था भी इतनी असमानता क्यों, जबकि वहाँ पर जम्मू कश्मीर में हमारे को रहने नहीं दिया गया और ये जो लोग आए इनको जो है और पैकेज क्यों नहीं मिला। तो उसके लिए हमने जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में केस लगाया और वो हम केस जीत गए हैं और बड़ी खुशी की बात है और बहुत बहुत स्वागत है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का। और जिसने जो निर्णय दिया इस प्रकार का, वो निर्णय क्या हुआ तो हमारे मदन मोहन जी जो है वो हमारे को बताएंगे उस निर्णय के बारे में। मदन मोहन जी गुप्ता।
नमस्कार जी। महेंद्र जी ने जैसे पीओजे के वर्ड बोला, मैं आपको बता दूं कि पीओजेके में मीरपुर, पुंछ, मुजफ्फराबाद, गिलगित, बाल्टिस्तान ये एरिया आता था उसमें। तो हम लोग जो आए हैं, हम मीरपुर डिस्ट्रिक्ट से आए हैं। अच्छा, इसके बारे में मैं अब कोर्ट केस के बारे में बताता हूँ आपको। उन्नीस में पीओजेके से जितने भी लोग जो है विस्थापित होके आए थे, पहले जम्मू आए, तो उस वक्त जो स्टेट स्टेट गवर्नमेंट थी उन्होंने आ, क्या किया कि कुछ लोगों को तो जम्मू में सेटल करवा दिया, बाकियों को जो है जम्मू से बाहर भेज दिया गया। वर्तमान में पीओजेके के लोग जो हैं हरियाणा, हिमाचल, पंजाब, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तरांचल, वेस्ट बंगाल, गोवा आदि इन इन स्थानों पे सेटल्ड हैं, यहाँ रह रहे हैं। तो ऑनरेबल हाई कोर्ट जम्मू कश्मीर ने अभी एक विस्थापित लोगों के लिए जो कि जम्मू कश्मीर से बाहर सेटल हो गए थे उनके लिए एक निर्णय दिया है, जिसमें कि ये तिरपन गवर्नमेंट की फिगर के अनुसार तिरपन सौ ऐसे परिवार हैं कि जो जो जम्मू कश्मीर के बाहर सेटल्ड हैं। तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने एक तो ये निर्णय दिया है कि जम्मू कश्मीर से बाहर जो भी विस्थापित परिवार सेटल्ड हैं, इन सबको छब्बीस हज़ार तीन सौ उन्नीस परिवार विस्थापित परिवार जो जम्मू कश्मीर में सेटल्ड है उनके बराबर एट पार जो है उनको ट्रीट किया जाएगा। जो भी बेनिफिट उनको मिलेगा इन, इनको भी दिया जाएगा, जो जो कि पहले नहीं था।
इस, इसमें ये जो है प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में ये तिरपन सौ परिवारों को साढ़े पाँच लाख रुपए पर, पर परिवार के हिसाब से ये दिया जाना है। और ऑनरेबल कोर्ट ने ये भी निर्णय दिया है कि ये जो है कार्रवाई सारी छः महीने के अंदर जो है पूरी हो जानी चाहिए हैगा। तो हम मीरपुर बलिदान भवन समिति और जम्मू कश्मीर पीपल फोरम से ऑनरेबल हाई कोर्ट का बहुत आभार व्यक्त करते हैं, जिन्होंने हमें हमारे दुख दर्द को समझा और हम लोगों को जो है इस तरह का जो स्टेटस दिया गया है। कोर्ट पर प्रोसीडिंग के दौरान भारत सरकार और जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का एटीट्यूड भी पॉजिटिव रहा, जिसकी वजह से हम लोगों ने हम लोगों को ये निर्णय दिया गया है। हम उनके भी आभारी हैं। इसके अलावा हम जो है भारत सरकार और जम्मू कश्मीर वर्तमान सरकार से एक अपील करते हैं कि ये जो भी जो है ये जो कार्रवाई इसमें जो नोटिफिकेशन इशू होनी है वो इसको जल्द से जल्द जो है जारी करें ताकि लोगों को जो है इसका बेनिफिट मिल मिल सके। आपको यकीन नहीं होगा कि उन्नीस में जो विस्थापित होकर परिवार आए हैं, वर्तमान में आज की डेट में दो या तीन परसेंट लोग रह, रह गए हैं, बाकी सब अपने इसी आस में जो हैगा संसार छोड़ के चले गए हैं। इन दो पर, तीन परसेंट्स में हमारे भारत भूषण जी भी हैं जो कि जो है वहाँ से आए थे उस वक्त तक। तो ये भारत सरकार ये नोटिफिकेशन जो है टाइमली इशू कर देती है तो कम से कम दो तीन परसेंट जो जो है जीवित हैं इस वक्त उनको तो खुशी होगी और वो भी वो इस इस चीज़ से सेटिस्फाई होंगे कि भारत सरकार ने हमें रिकग्नाइज़ किया हैगा। तो ये जो है हमारी भारत सरकार से और जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट से जो है अपील है कि ये नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी इसको जारी करें हैगा। धन्यवाद जी।
हमारे बीच में श्री विद्याभूषण जी honourable justice Delhi high court में वो उपस्थित हैं। मैं उनसे कहूँगा तो वो शब्द बोलें।
ये सब बातें जिन्होंने बताई आपको, मैं इसके अलावा सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मैं तो नवंबर 48 में बॉर्न हुआ दिल्ली में। 47 में मेरी दादी जी, नाना जी और नानी जी का कत्ल हो गया था। हर परिवार में कोई ना कोई ऐसा था बचा नहीं कोई ना हो, तो उनको तो हमने कभी देखा नहीं। दादाजी हमारे साथ रहे, वो कहानी सुनाते थे, जैसे उन्होंने बताई, जिससे दर्दनाक कहानी थी। वो कहते थे कि खाना बनाने जब कैंपों में रहे आते वो वहाँ से रास्ते में पत्थर के ऊपर रोटी बनाते थे, तवा भी नहीं होता था, पत्थर को गर्म करके उसके ऊपर आटा गूंद के वो रोटी बनाते थे। और जो आटे के अंदर वो सारा होते थे, कंकर होते थे, उस हिसाब से रहते थे और मीलों मील पैदल चलते थे। और कई बार जैसे कईयों ने अपना वो रख लिया कि मेरे पास 1944 का एक बैग पड़ा हुआ है, मैंने दिया है, उस पर लिखा हुआ है लैंड लॉर्ड बुलियन डीलर। वो हमारी माता जी बताती हैं जब दादाजी गांव में जाते थे तो उनके पास दस दस तोले के बिस्कुट होते थे सोने के, ऐसे जाते थे, ऐसा मतलब कोई डर वर नहीं उस टाइम कुछ नहीं जब बिजनेस करते थे। लेकिन वहां से क्या हालत होगी हमारी। लेकिन एक बात है कि जो मीरपुर के लोग हैं, आने के बाद किसी आदमी नहीं मांगी, किसी ने हाथ नहीं फैलाए। मेरे कजन जो हैं दो तीन बड़े बड़े, वो पायलट बने, एयरफोर्स में गए, एडवोकेट बने, उन्होंने रुमाल बेचे सड़कों के ऊपर, पट्टे में चप्पलें बेची, कंघियाँ बेची, लेकिन किसी ने भीख नहीं मांगी आज तक। लेकिन अब वो वक्त है, पिचहत्तर साल हो गए हैं, हमारी थर्ड जनरेशन दादाजी से चले गए, पिताजी चले गए, हम भी अब भी कगार पे बैठे हुए हैं, मैं अबाउट सेवेंटी फाइव कब पता होगा। लेकिन अब जो इन्होंने कहा है जैसे मिला है तो यही है, रिकॉग्नाइज तो हुआ हमारा, तो इसीलिए हम सबका धन्यवाद करते हैं गवर्नमेंट का कि जो यातनाएं हमने सही हैं, जो बच्चों को बताते हैं। तो एक बात और बताता हूँ, जब मैं छोटा था, चार पाँच साल का, तो हमारे घर में जो भी कोई रिश्तेदार आता, जैसे मासी जी आती है, हमारे माता जी की सिस्टर या मामी जी, वो गले मिल के रोते थे। तो हम छोटे हुए वो पूछते थे भाई क्यों रो रहे हैं, वो कहते हैं कोई याद आ रही है अपने जो चले गए हैं उनकी। हर आदमी रोता था उस टाइम पे, गले मिलके बिना जैसे मिले हैं रोता तो ये खुशी की बात है, लेकिन वो कहते थे उनको अपना वो सीन याद आया था कि हम बच गए हैं, बाकी तो हमारे चले गए इतने क्लोज रिश्तेदार। बस यही मैं कहता हूँ कि जिन्होंने कहा कि अब गवर्नमेंट जल्दी इसको नोटिस देनी शुरू करे ताकि आगे वालों को सहूलत मिले। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद विद्याभूषण जी। मैं जस्टिस भारत भूषण से निवेदन करूंगा वो दो शब्द रखें।
धन्यवाद जी। मेरे सामने बैठे उपस्थित सज्जनों व देवियों, अभी श्याम जी ने और मेरे छोटे भाई ने बताया किस तरह श्याम जी ने तो बेचारे दुख दरी अपनी गाथा सुनाई इस, और ये जो इनकी इन्होंने गाथा सुनाई है, ये हर परिवार का ये हाल हुआ है। जैसे मेरे भाई अभी ने बताया कि मेरे हमारे दादाजी he was the one of the biggest gold Saraf Jammu Kashmir के थे और उस जमाने में वो अरबों करोड़पति थे। और जब वो आए यहाँ दिल्ली तक पैदल आने में उनको एक महीना लगा और जो कपड़े वहां उन्होंने पहने हुए थे मीरपुर में जिस दिन हुआ, तो वही कपड़े पहन के उन्होंने एक महीने में यहाँ तय किया। तो आकर हम लोगों ने इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की, मतलब हम लोगों ने, मतलब हमारे पूर्वजों ने, तो हम लोग इस स्टेज तक पहुंचे। मैं तो उस टाइम सिर्फ तीन चार साल का था, तो लेकिन वो वो दर्द सहे और वो यातनाएँ सही। उसके बाद अब पचहत्तर साल के बाद अब ये टाइम एक आया है थोड़ा जो हमारे, अब हम तो जैसे अब जाने वाले हैं I am more than eighty now तो बाकी बच्चे हमारे याद करेंगे कि हमारे पूर्वजों ने मेहनत करी और ये ये जो फोरम है हमारा, जैसे महेंद्र जी, श्याम जी, डॉक्टर साहब, मदन जी, विजय जी, इन लोगों ने इतनी मेहनत करी कि अब जैसे हम लोग जो वहाँ से आए, हम हमारे लिए और हमारे बच्चों के लिए जो डोमिसाइल हमारा as a matter of right था, कभी हमको देते नहीं थे। तो इस सरकार के आने के बाद हमको ये मिला और हमारे बच्चों को एडमिशन भी प्रायोरिटी बेसिस पर जहाँ भी जम्मू कश्मीर की रिजर्वेशन है वहाँ शुरू हो गई है। मेरा अपना पोता जो है उसको लॉ में गुजरात लॉ स्कूल में एडमिशन उसी की बेसिस पर मिली है। तो अब अब हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं खासतौर पर गवर्नमेंट का, और ये जो हाई कोर्ट की जजमेंट आई है इसके बाद इन्होंने हमको एट पार कर दिया है कि जो डिस्प्लेस लोग थे जो जम्मू कश्मीर में सेटल हुए हैं, जो अभी तक हमको नहीं रिकॉग्नाइज करते थे, और जो अब दिल्ली जो अब वहां से बाहर सेटल हुए हैं उनको बराबर दर्जा दे दिया हाई कोर्ट जजमेंट ने। तो we are thankful to everybody.
बहुत बहुत धन्यवाद भारत भूषण जी। आज जो हम कार्यक्रम कर रहे हैं, जो प्रेस के बंधुओं से हमारा निवेदन है, ये दो बातें आपके सामने हाईलाइट करनी थी। एक तो जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का निर्णय, और दूसरी बात जो है वो आज का विलेज दिवस। वास्तव में साढ़े पाँच लाख रुपए हमारे को मिल रहे हैं हमारे बंधुओं को, उसमें किसी को भी ऐसी खुशी नहीं है कि बहुत पैसा मिल रहा है, क्योंकि परिवार तिरपन सौ परिवार आज की डेट में लगभग पाँच गुना हो गए होंगे, पच्चीस हज़ार परिवार हो गए होंगे। और जो वहाँ छब्बीस हज़ार परिवार वहाँ पर जम्मू में जिनको मिला है वो भी बढ़ कर के और पाँच गुना हो गए होंगे। और मुश्किल से किसी को पच्चीस हज़ार मिलेगा, किसी को बीस हज़ार मिलेगा, वो पैसे की वैल्यू नहीं है। वैल्यू सिर्फ इतनी है कि ये मोदी जी की सरकार आने के बाद इन लोगों ने हमारे दुख दर्द को हमें शरणार्थी का दर्जा तो अभी मिलेगा नहीं, क्योंकि हमें ये पूरी उम्मीद है कि हमें अपना पीओजेके और वापस लेना है और वहाँ पे जा कर के अपनी भूमि पर और वे जा कर के वहाँ पे रहना है। ये सबकी इच्छा है और इस पैसे कुछ होने वाला नहीं है। सबके मन के अंदर इच्छा है। आज संकल्प दिवस हमारा है, उस पर ये हम संकल्प दोहरा रहे जो हमारे पार्लियामेंट ने कहा, जो हमारे पूरी संसद ने कहा, जो हमारे पूरे देश ने कहा कि हमारा एक ही विषय है कि पीओजेके जम्मू कश्मीर का जो वो भाग है भारत में आना चाहिए। बहुत दिनों से हम इसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं और यहाँ के लोग बहुत प्रतीक्षा कर रहे हैं। यहाँ पत्रकार बंधु भी आए हुए हैं, तो उनके कोई प्रश्न हो तो वो अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। एक हमने छोटा सा वहाँ का जो प्रेस रिलीज है वो भी हमने बनाया है, जिसके अंदर जो हमारा 22 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे का संसद का प्रस्ताव है, उसको भी हमने, हमें नेट पे भी मिल जाएगा, हम देखेंगे तो। हमने यहाँ पर उसको उस फोटो सेट का आकर के आपके साथ में जो हमने आज का जो कार्यक्रम है उसके बारे में आपको बताया है। तो आप मेरे पत्रकार बंधु जो यहाँ पर हैं और कुछ को जल्दी थी, उन्होंने बाइक लेके और वो जाना था उनको, कुछ चले भी गए, कुछ यहाँ पर बहुत समय लगाया उन्होंने, हमारे बीच में बैठे हुए हैं। तो अगर कुछ पूछना चाहते हैं प्रश्न तो वो पूछ सकते हैं। मुझे लगता है कि अभी कोई हमारे ऐसे प्रश्न नहीं है। अगर कुछ पत्रकार बंधु मेरे को आप वो भी देंगे अपना कार्ड भी, उन्होंने कहा है भी हमारे को आप प्रेस रिलीज भेज दीजिए ताकि हम इसको आगे अपने अखबार के अंदर या अपने जो भी उनका न्यूज़पेपर है उसके अंदर जो है पब्लिश कर सके, तो वहाँ तक पहुँच जाएगा। और मैं अब डॉक्टर सुदेश रतन से निवेदन करूँगा वो धन्यवाद प्रस्ताव का ज्ञापन करें।
धन्यवाद। आप सब लोग यहाँ पे टाइम निकाल के आए हैं इस दोपहरी अपना बिजी शेड्यूल से, तो इस सब के लिए हम आपका आभार प्रकट करते हैं। और जैसा आपने सभी लोगों से सुना कि आज पिचहत्तर साल पहले जो हुआ है वो आज भी दुख हमारे दिलों में है। और मेरी आप सबसे ये प्रार्थना है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने प्रेस में जगह दीजिएगा ताकि पता लगे। और एक छोटी सी बात और ऐड करना चाहता हूँ, आप सबने बहुत सारी सुनी कि ये जो जम्मू कश्मीर के बाहर जो विस्थापित हैं वो एक बार नहीं दो बार उजड़ के आए हैं। एक तो जम्मू आए, जम्मू से भी बाहर गए, तभी यहाँ बाहर आए, नहीं तो लोग जम्मू में सेटल हो जाते हैं। उस वक़्त की जो सरकार थी शेख अब्दुल्ला, उसने कहा कि हमारे पास ना जगह है ना हमारे पास पैसे हैं, तो आप यहाँ से जाइएगा। तो ये भी एक एडिशनल प्रॉब्लम उस वक़्त आई थी। तो ये हालात जो थे, धीरे धीरे हमारे बुज़ुर्गों ने मेहनत की, और आप देख ही रहे हैं उनकी मेहनत, यहाँ जो बैठे हमारे भाई लोग हैं, उनकी जो सक्सेस है, ये उन्हीं की मेहनत का नतीजा है। तो इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और एक बार फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि थोड़ा इसको हाईलाइट करें ताकि औरों को भी पता लगे कि क्या यातनाएं सह के हम यहाँ तक पहुँचे हैं। धन्यवाद।
एक बार एक बात मैं आपके श्याम जी कुछ कहना चाहते हैं, फिर मैं कुछ आपको बताना चाहता हूँ।
एक घटना मैं बताना भूल गया आपको। ऐसा हुआ कि मेरे मौसा जी वहाँ ज्वेलर थे, तो उनके पास जो सुनियारे काम करते थे वो आज सारे इंग्लैंड में हैं और इंग्लैंड के अंदर भी एक मीरपुर कॉलोनी है। वो जो एक सुनारा था वो दिल्ली में आया। दिल्ली में आके उसने मेरे मौसा जी को ढूंढा और उनसे मिला। तो उनसे मिलने के बाद उसने कहा, यार किशन लाल एक काम कर सकता है मेरा। मैंने कहा, क्या? कहता ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋਈ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾਲ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਰੋਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਕੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹਨੀ है, तू क्या कुछ कर सकना है? अब मौसा जी को तो मैं ही नज़र आया, उन्होंने मेरे को बोला जी ऐसा ऐसा कुछ हो सकता है। मैंने कोई बात नहीं, आप उसको ये पूछो कि उनके भाइयों के नाम क्या थे, उनके बाप का नाम क्या था, ये सारी मेरे को जो आप इन्फॉर्मेशन देंगे तो मैं कोशिश करता हूँ उसके भाइयों को ढूंढने की। वो इन्फॉर्मेशन भी आ गई। उस इन्फॉर्मेशन को के कारण से मैंने पता किया तो पता लगा कि उनके भाई जो हैं जम्मू में हैं, उस लड़की के, जो वहाँ उन्होंने पकड़ ली थी और उसकी शादी भी हो गई थी और उसका बच्चा भी है। तो क्या मैं मिल सकती हूँ? मैं उस भाई बाप अपने घर वाले को तो मिलूंगी नहीं, अपने भाइयों को तो मिल सकती हूँ कि नहीं? मैंने ये सारी जानकारी इकट्ठी की तो मेरे को पता लगा कि वो जम्मू में उसके भाई रहते हैं। वो यहाँ हिंदुस्तान में आई, अपने भाइयों को मिली, तो उसने आने के बाद बोला मेरे को उससे मिलाओ जिसने मेरे भाइयों को बुलाया मिलाया। तो मेरा घर ढूंढते मेरे घर में आई। उसके साथ एक बेटा भी था जो लगभग मेरी उम्र का ही था। उस महिला ने अपनी शक्ल मेरे को नहीं दिखाई, घूंघट निकाल लिया और मेरे को कहती है सामने बैठ जा। सामने बैठने के बाद उसने दोनों हाथ मेरे ऐसे पकड़े और वो पंद्रह मिनट तक रोती रही। कहती है मैं धन्यवाद कर रही हूँ कि तूने ये काम किया कि मेरे भाइयों को मिलाया। और वो भी रो रही थी, मैं भी रो रही था।
ऐसी अनेकों कहानी है, जैसे कश्मीर फ़ाइल बनी है ना, जब ये बनेगी और पीओजेके वालों की फ़ाइल जिस प्रकार से इनके साथ जिनोसाइड हुआ है, मैंने कि अभी मुझे पता चला कि और ट्रंप साहब बना रहे हैं वहाँ पे और कैसा म्यूज़ियम बना रहे हैं, तो मैंने कहा ये एक बहुत बड़ा एक जेनोसाइड हुआ है और जो कि यहीं वर्णित नहीं है विश्व के अंदर, कहीं भी किसी किताब में नहीं है, जिस प्रकार के अत्याचार सह करके ये लोग आए हैं। और आप देखेंगे इनको शरणार्थी का दर्जा भी हमारी सरकार नहीं दे पाई, क्योंकि हमें आर पी ओ जे के वो दो थर्ड जो जम्मू कश्मीर है वो हमने वापस लेना है। हमारे बीच में बहुत स्थानों से लोग आए हुए हैं, पुंछ से लोग आए हुए हैं, पुंछ से भी आए हुए हैं, हमारे मीरपुर से आए हुए हैं, हमारे कोटली से आए हुए हैं, भिम्बर से आए हुए हैं और अनेक मुजफ्फराबाद से आए हुए हैं, अनेक स्थानों जो भी जम्मू कश्मीर का हिस्सा पाकिस्तान के कब्जे में है वहाँ के लोग यहाँ पे उपस्थित हैं। और उसके साथ साथ हमारे कश्मीरी समाज से भी लोग, नैन्सी कौल जी हैं, आपको पता है इन्होंने गिलानी जी के बारे में बहुत फाइट किया यहाँ पे एल डी ऑडिटोरियम के, और गिलानी जी भी इनको नाम से जानते थे। <laughs> तो बहुत संघर्ष करने वाले लोग यहाँ पर आए हुए हैं, बैठे हैं। और मेरा जैसे मैं हमारे डॉक्टर साहब ने निवेदन किया है कि इसकी सारी की सारी गाथा जो है वो हमारे और बाकी जगह पर समाचार पत्रों में सब जगह आनी चाहिए, क्योंकि हमारा वैसा प्रचार नहीं है जो हमारे कश्मीरी बंधुओं का रहा है, परंतु कोई कश्मीर फाइल की तरह हमारे भी फाइल बनाएगा, ये उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।